हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपसे बात करने वाला हूं कि आप अपना YouTube चैनल कैसे प्रमोट कर सकते हैं, YouTube पे आप अपनी वीडियो पर कैसे एड्स लगा सकते हैं, मतलब कि आप अपना वीडियो कैसे प्रमोट कर सकते हैं YouTube एड्स के थ्रू। एकदम ईजिली बताऊंगा कि इससे आपका चैनल कैसे प्रमोट हो जाएगा, लोग कैसे इंप्रेशन बढ़ेंगे, सीटीआर कैसे बढ़ेगा। तो दोस्तों, इसी से रिकॉर्डिंग आपसे बात करने वाला हूं इस वीडियो में। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, ताकि हमारी वीडियो आप तक ऐसे ही पहुंचती रहे। इसके लिए चलते हैं पीसी की स्क्रीन पर और आपको दिखाते हैं कि आप कैसे कर सकते हैं। एकदम स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। तो चलिए बताते हैं आपको कि कैसे ये किया जाता है।
जैसा कि मैं आ गया अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर। आने के बाद मैं अपना क्रोम ओपन कर लेता हूँ। क्रोम क्या मैं ओपन कर लेता हूँ फायरफॉक्स, आप क्रोम पर भी कर सकते हैं। आने के बाद मैं अपना यूट्यूब ओपन करूँगा, जिस चैनल पे आप वीडियो लगाना चाहते हैं प्रमोट के लिए, जो आप वीडियो प्रमोट कर सकते हैं, मैं चाहना प्रमोट करना चाहते हैं तो उसी पे आऊँगा। आने के बाद आप अपने प्रोफाइल पर टैप कर दीजिए। टैप करने के बाद यहाँ आएगा यूट्यूब स्टूडियो का ऑप्शन। यूट्यूब स्टूडियो का ऑप्शन वहाँ आप जैसे ही जाएंगे, वहाँ आने के बाद आपको कंटेंट पर क्लिक करना है। कंटेंट पर क्लिक करने के बाद कोई भी एक वीडियो आप ले लीजिए जिसको आप प्रमोट करना चाहते हैं। लाइक कि मैं ये वीडियो ले लेता हूँ। यहाँ जाने के बाद थ्री डॉट पे आप जैसे क्लिक करते हैं एक प्रमोट का ऑप्शन आएगा। आप प्रमोट पर क्लिक कर दीजिए। जैसे ही आप क्लिक करते हैं वो ओपन हो जाएगा। तो वहाँ से आप पूछेगा select a Google ads account. यहाँ अगर आपके पास गूगल एड्स अकाउंट है तो आप उससे प्रमोट करना चाहते हैं या तो न्यू क्रिएट करना चाहते हैं। तो आप यहाँ से, मैं ऑलरेडी एक बनाया हूँ तो मैं स्विच गूगल अकाउंट पे कर देता हूँ। जैसे ही करता हूँ मेरा वो ईमेल आ जाता है। आने के बाद जैसे आप नहीं बनाए तो सिंपल सा न्यू पे करेंगे तो कुछ करना नहीं है, एक क्लिक में आपका अकाउंट क्रिएट हो जाता है। जैसे मैं यहाँ आता हूँ, आने के बाद लिख के आता है कि drive video views and traffic to a website या drive video views are engaged with your channel. इसका क्या मतलब है कि जैसे आप स्किपेबल वीडियो जो देखे हैं वो होता है जो ऊपर वाला ऑप्शन है drive video views and traffic to a website. इससे क्या होता है कि आपका वीडियो कोई देखते रहेगा तो वीडियो के बीच में वो आएगा, उसको स्किपेबल वीडियो रहेगा। तो आपको ऐसा नहीं करना है। मुझे पसंद है कि drive video views and engaged with your channel, मतलब कोई वीडियो देखता रहेगा तो उसके नीचे वो उसी से रिलेटेड आएगा कि आप ये वीडियो भी देख सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं। और जितना भी जो लोग देखेंगे उसी हिसाब से आपका पैसा कटेगा। ऐसा नहीं कि उसके सामने गया और आपका पैसा कट गया। क्लिकेबल रहेगा तभी पैसा कटना है।
ये करने के बाद फिर आता है यहाँ थंबनेल का ऑप्शन। थंबनेल में अब मैं जो थंबनेल है वही रख सकता हूँ, यहाँ वैसे कुछ आ जाते हैं, आप वो भी रख सकते हैं। उसके बाद नीचे ऑप्शन आता है कि आप टाइटल में क्या हेडलाइन क्या देना चाहते हैं, तो हेडलाइन जो है वही देना चाहता हूँ। और यहाँ ऑप्शन आता है इंटर डिस्क्रिप्शन लाइन का, यहाँ मैं टाइप कर देता हूँ, या आप भी कुछ भी टाइप कर सकते हैं। यहाँ मैं टाइप कर देता हूँ कि ग्रो यूट्यूब चैनल और इधर लिख देता हूँ अर्न मनी। यहाँ लिखने के बाद यहाँ नेक्स्ट का ऑप्शन आएगा, आप यहाँ नेक्स्ट कर दीजिए। नेक्स्ट करने के बाद आपसे पूछेगा कि आप किस कंट्री में इसको अपना जो वीडियो है कहाँ दिखाना चाहते हैं। उसके बाद नीचे आएगा लैंग्वेज, तो आप किस किस लैंग्वेज में आपकी वीडियो है, कहाँ कहाँ किस लैंग्वेज के लोग इसको देखें। इसकी मेरी हिंदी में है तो मैं हिंदी टाइप कर देता हूँ, और उर्दू भी इसी से रिलेटेड आती है तो मैं उर्दू टाइप कर देता हूँ, और इंग्लिश है ही। ये करने के बाद नीचे ऑप्शन आएगा नेक्स्ट का। यहाँ आपको average cost per view C P V दिखाता है, अठारह से उनचास पैसे अभी चार्ज बता रहा है पर व्यू का। वहाँ जैसे नेक्स्ट करते हैं आपको बताएगा कि आप जेंडर चूज़ कर सकते हैं, कौन सा जेंडर आपकी वीडियो देखे, फिर एज आप यहाँ से देख सकते हैं, फिर पेरेंटल स्टेटस आप देख सकते हैं कि कौन देखे कौन ना देखे। मैं इसको स्किप करके यहाँ से नेक्स्ट कर दूंगा। नेक्स्ट करने के बाद यहाँ सर्च फॉर इंटरेस्ट, मतलब कि ये इसलिए है आप कौन लोग इसको सर्च करें, किस टॉपिक की आप आपकी वीडियो है वो लोग देखना चाहते हैं। जैसे मेरा यूट्यूब से रिलेटेड है तो यूट्यूब मैं यहाँ डालता हूँ यूट्यूब मोनेटाइज डाल देता हूँ मैं। तो यहाँ जितने भी ऑप्शन हैं आप उसको देख लीजिए और उसी हिसाब से आप इसको पिक कर दीजिए कि उसी टॉपिक से लोग आपका वीडियो देखेंगे। जैसे मैं इतना पिक कर दिए, पिक करने के बाद आप यहाँ से नेक्स्ट कर दीजिए। नेक्स्ट करने के बाद आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं कि आपका डेली बजट कितना होना चाहिए, मतलब एक दिन में आप कितना पैसा खर्चा कर सकते हैं। जैसे यहाँ तीन साढ़े तीन सौ है, थ्री फिफ्टी, तो थ्री फिफ्टी में रहने देता हूँ। यहाँ रन कंटिन्यूसली है और सिलेक्ट एन एंड डेट है, तो मैं एंड डेट डाल देता हूँ। जैसे अट्ठाईस मार्च दिखा रहा है तो मैं यहाँ आज डाल देता हूँ सत्रह, दो दिन में।
उसके बाद ज़ीरो पॉइंट तेईस से छाछठ पैसे पर व्यू आपका कॉस्ट हो सकता है। उसके बाद नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद आपको पूरा दिखाएगा कि डेली बजट कितना है, क्या कैसा है। उसके बाद फिर आप नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट करने के बाद आप यहाँ आपका शेड्यूल हो गया। यहाँ होने के बाद आप बजट पे जाएंगे, मैनेज पे। मैनेज पे जाने के बाद आप बैक करिए। मैं एक प्रमोट किया हूँ उसके उसीलिए ये ऐसा आ रहा है। तो अब उसके बाद आपके पास ऑप्शन आएगा यहीं पर पेड का, तो आप जितना अमाउंट आप डाल देंगे, मतलब थ्री फिफ्टी के हिसाब से पर डे है वो, जितना अमाउंट आप ऐड फंड करेंगे उसी हिसाब से आपकी जो प्रमोट है, जो ऐड है वो चलेगी। तो दोस्तों एकदम इजी सा ट्रिक्स आपको बताया हूँ। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, ताकि हमारी वीडियो आप तक ऐसी ही पहुँचती रहे। Thank you.